अरे तो क्यों नहीं गया?
अरे सुनो, अरे अरे बेशर्मो सुनो, भाग मीनाक्षी लेखी भाग।
अरे सुनिए,
रेल मंत्री के पद से लाल बहादुर शास्त्री जी ने इस्तीफा दे दिया था। क्या आज वर्तमान के रेल मंत्री इस्तीफा देंगे? कि तीन तीन ट्रेनें एक साथ टकरा गई, इस ये जांच का विषय है। और जिस सुरक्षा कवच को लेकर प्रधानमंत्री जी लगातार बोलते रहे हैं, वो सुरक्षा कवच है तो चिन्मयानंद जैसे लोग सुरक्षित हैं, ब्रजभूषण शरण सिंह जैसे लोग सुरक्षित। भारत ट्रेन है जो भैंसिया से टकराती है तो भैंसिया को कुछ ना होता है, ट्रेन में टूट जाता है। ये पाकिस्तान की हिंदू बेटी होती तभी आप क्या कर रहे थे, नागिन डांस डांस रहे होते हैं।
हिंदू मुस्लिम हम्म कर ही सकती थी।
चार चीजें मैं बताता हूं MODI जी का, देखो ये वीडियो
अब इसके दिमाग में कोई विचार आया, उसने उस नाली में।
देखिए, देखिए MODI जी का बात है, ऐसा ऊंचा फेंकिए पकड़ सके ना कोई। ब्रजभूषण शरण सिंह ने कहा था मैं मुंह खोलूंगा तो भूचाल आ जाएगा। कहीं ब्रजभूषण शरण सिंह सेक्स रैकेट तो नहीं चलाता?
नमस्कार, मैं शिखा सिंह और आप सभी देख रहे हैं JANHIT AWAZ. मेरे साथ हैं पंकज श्रीवास्तव। जैसा कि आप सभी को मालूम है, देश में कितना बड़ा हादसा हुआ है। कल शाम में तीन ट्रेन के टकराने से काफ़ी लोग की मौत हुई है। उड़ीसा की ये खबर है और आज उड़ीसा पूरा बंद है। लेकिन हम इनसे पूछेंगे, पंकज श्रीवास्तव जी हमारे साथ हैं, किस तरीके से देख रहे हैं ये, इसमें किसकी गलती है? कहीं ना कहीं चूक हुई है, आपको क्या लग रहा है?
ये लापरवाही का नतीजा है।
हम्म
और रेल मंत्रालय में जिस तरीके से
हम्म
काफी पदें रिक्त हैं, स्टाफ की कमी के कारण इस तरीके के हादसे हुए।
हम्म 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 हम्म
निश्चित तौर पर आखिर क्या ऐसा कारण था कि तीन तीन ट्रेनें एक साथ टकरा गई, इस ये जांच का विषय है।
हम्म
और जिस सुरक्षा कवच को लेकर प्रधानमंत्री जी लगातार बोलते रहे हैं, वो सुरक्षा कवच कहाँ है?
हम्म हम्म
अगर सुरक्षा के मानकों का ध्यान दिया गया होता तो शायद इस तरीके की घटना नहीं होती।
हम्म। आपने प्रधानमंत्री के बारे में तो बोल दिया। जब से भारत आज़ाद हुआ है, आंकड़ों के हिसाब से ये पांचवा हादसा है जो इतना भयंकर रूप से हुआ है दो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। तो जाहिर सी बात है उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ये पांचवा हादसा है, तो CONGRESS के टाइम में भी हुआ है, इक्यासी में हुआ है, दो हज़ार एक में हुआ है, इस तरीके की घटना पहले भी हुई।
अच्छा, अच्छा,
तो इस समय काम क्यों नहीं किया? ये जो लापरवाही जो हो रही है लगातार, तो इस पे काम क्यों नहीं किया CONGRESS ने?
हाँ, हम्म। कितने साल उम्र है आपका? एक बात पूछ रहा हूँ।
बाईस साल, बाईस साल
बाईस साल। बाईस साल पहले क्या आप पत्रकारिता करती थी?
नहीं जी।
आपका जन्म हुआ, आपने पढ़ाई करी, अब आके आप एंकरिंग कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो देश जब आज़ाद हुआ उस समय भारत में रेल का क्या स्थिति थी वो सबको पता है।
हम्म हम्म
धीरे धीरे उत्तरोत्तर विकास हुआ।
हम्म
फिर आपने कहा कि रेल में ये पांचवी वारदात है, अब तक का सबसे बड़ा दुर्घटना है, इस बात को आप मान रहे हैं?
हम्म हम्म
तो जिस समय घटनाएं हुई उस समय देश में रेल की क्या स्थिति थी और आज क्या स्थिति होनी चाहिए, ये शायद आपको भी ज्ञान होना चाहिए।
हम्म
दूसरी बात, हमने लाल बहादुर शास्त्री जैसे रेल मंत्री को देखा है,
हम्म
मामूली घटना होने के बाद रेल मंत्री के पद से लाल बहादुर शास्त्री जी ने इस्तीफा दे दिया था। क्या आज वर्तमान के रेल मंत्री इस्तीफा देंगे? अगर नहीं देते हैं तो क्यों? क्या उनकी नैतिक जवाबदेही नहीं है? क्यों नहीं देते?
तो वो तो जा रहे हैं, प्रधानमंत्री भी जा रहे हैं वहां पे और वो जांच कर रहे हैं, जांच तो करने देंगे आप?
ला, तो लाल बहादुर शास्त्री जी जांच नहीं किए थे, लाल बहादुर शास्त्री जी वहां नहीं गए थे?
हाँ।
तो फिर यही लोग जो विपक्ष की भूमिका में थे वो नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दिया था।
हम्म
इनके लिए कुर्सी सर्वोपरि है।
हम्म
इनके लिए एक बात बताइए कि तीन तीन ट्रेनों का एक्सीडेंट एक साथ एक्सीडेंट होना,
हम्म
इसको आप संयोग मानेंगे या प्रयोग मानेंगे या लापरवाही मानेंगे? मैं आपसे पूछता हूं।
नहीं, प्रयोग
सब CONGRESS की गलती है, CONGRESS
अरे भाई, हैं?
नहीं नहीं
की गलती है।
CONGRESS की गलती से ही आप पैदा लिए, तो फिर हर बात में यही बात अगर बोलते तो बताओ ना, आप ऐसा नहीं बोलते ना गुरुजी।
हम्म
रेल का उत्तरोत्तर विकास होता रहा, नई नई टेक्नोलॉजी आई है, तो क्या जो सुरक्षा कवच नाम की, अरे भाई तब लाल बहादुर शास्त्री जी ट्रेन चला के आए थे।
अरे स्पीड ट्रेन MODI जी लेके आए हैं, जो आप कह रहे हैं कि वो MODI जी के हाँ, वो पुरानी ट्रेनें थी।
अरे भाई सुन तो लो, फिर वही बात, मामूली सी घटना पर आप दूसरे दल के नेताओं को इस्तीफा की बात कहते थे नैतिकता के नाम पर। देखिए, जिसके हाथ में पावर है, सत्ता है, तो रेल मंत्री देखिए कि उनके हाथ में सब कुछ है और ये घटना हुई है तो रेल मंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देना चाहिए और इसकी जांच होनी चाहिए।
नहीं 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 नहीं, ये गलत है।
सुनिए सुनिए, अरे सुन, फिर नहीं बात, लाल बहादुर शास्त्री जी का इस्तीफा मांगना गलत नहीं था?
आप नहीं नहीं, आप इस्तीफा सुनिए,
अरे मैं पूछ रहा हूं, पूर्ववर्ती सरकारों में रेल मंत्री का इस्तीफा मांगना गलत था या नहीं था?
इसी सरकार में बुलेट ट्रेन चल रहा है, आज
फिर बात,
हाँ, MODI जी वंदे भारत
हाँ अच्छा
इनॉग्रेशन भी हुआ होने वाला था।
देखिए कितनी एयर कंडीशन ट्रेन चलाएं, कभी सुना है?
अच्छा, अरे भाई सुनो ना, आज तक आपने दे, अरे सुन तो लो भाई, क्यों ऐसे बिलबिला रहे हो? एक ट्रेन का बार बार उद्घाटन होते पहले की सरकारों में देखा था? एक ही ट्रेन का, अरे मैं पूछ रहा हूं, एक ही ट्रेन का बार बार उद्घाटन इसी सरकार में हुआ है, ऐतिहासिक उद्घाटन, तो आप उस पर नहीं बात कर रहे।
नहीं, आपके कहने का मतलब एक ही ट्रेन। हाँ
अब वही वंदे भारत ट्रेन है जो भैंसिया से टकराती है तो भैंसिया को कुछ ना होता है, ट्रेन में टूट जाता है।
सर, देश में इतना बड़ा ट्रेन हादसा हो गया, आज भी आप राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं।
पहले कोई RAJNITI नहीं है। हम उन लोगों से सवाल पूछते हैं कि आखिर रेलवे में जो लाखों की संख्या में पद रिक्त हैं, क्यों?
कर्मचारियों की कमी से जूझ रहा है रेल प्रशासन, पूरा रेल मंत्रालय।
तो विपक्षी के विपक्षी के तौर पे CONGRESS क्या कर रही है? CONGRESS ऐसे तो प्रियंका गांधी राजनीति चमकाने के लिए पहलवानों के समर्थन में चली जाती है, आज क्यों नहीं गई वहां?
ये सरकार की जवाबदेही है कि विपक्षी दलों का, का, का काम है ये।
नहीं तो
आप लोग माने संकीर्ण मानसिकता से ग्रसित हैं, आपको MODI फीबिया की बीमारी है, समझो।
हम्म अच्छा,
एक ही शब्द आता है MODI जी की तारीफ करना, MODI MODI MODI, एक सौ आठ दाना का माला ले लो, घर में बैठकर चौबीस घंटा MODI MODI.
और आपको MODI जी की बुराई करना।
फिर बात सरकार से सवाल ना पूछें कि आखिर किसकी कमी थी।
हम्म हाँ
जब जहां से गाड़ी खुलती है और जहां गाड़ी जाती है उसके बीच का कम्युनिकेशन कैसे गैप हुआ, ये संवाद में कहीं ना कहीं कमी रह गई होगी, तभी तो एक्सीडेंट का प्रॉब्लम हुआ ना।
हम्म
जब तक गंतव्य स्टेशन से गाड़ियां पार नहीं करती दूसरी गाड़ियों को रिलीज नहीं किया जाता। आप उस पर बात ही नहीं कर रहे। आखिर वो स्टाफ कहाँ था? इसका मतलब स्टाफ की कमी है जो नहीं सोच पाया और वो सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं कर पाया। कहीं ना कहीं सूचना सिस्टम का भी प्रॉब्लम है। यही तो जांच की विषय है।
तो उस कर्मचारियों को इस्तीफा देना चाहिए, सीधे रेल मंत्री को आप बर्खास्त करवा देंगे?
यही बात तो लाल बहादुर शास्त्री जी के टाइम में पूछते, लालू प्रसाद जी के टाइम में पूछते जब कोई घटना होता था।
नहीं, सब कुछ पिछले, जैसा कि आपने कहा कि सब कुछ पहले जैसा नहीं है।
आपने कहा ना, आपने कहा कि पहले की सरकार में भी होती थी।
हम्म
अरे तो पहले आप कपड़ा नहीं पहनते थे, सब पेड़ के पत्ते पहन लेते थे, तो क्या अब भी हम पेड़ के पत्ते पहने? अब नए भारत में जी रहे।
अरे वही तो बात है ना, पहले पहले ब्रजभूषण का विरोध कर रहे थे, अब हादसा हो गया तो अब इनका मंत्री हटा दो, तो ले दे के तो बात तो वही है।
अरे भाई फिर वो बात। अच्छा
बीजेपी अगर है कुछ कर रही है तो आप विरोध तो उसी का करना है ना आपको।
हाँ, अच्छा दो हज़ार चौदह से पहले किसका विरोध कर रहे थे? अरे निर्भया कांड में है, फिर वही बात, सत्ता की दलाली और अब वो कर रहे। आप बताओ ना, निर्भया कांड में नॉर्थ ब्लॉक INDIA गेट तक प्रदर्शन करने की इजाजत थी।
अरे वो नो CONGRESS की नाकामी थी वो।
अरे भाई सुन लो, अरे भाई बेशर्मो सुन लो, सुनना चाहते हो तो सुन तो लो। आखिर निर्भया कांड में नॉर्थ ब्लॉक तक आंदोलन करने की इजाजत थी, लोग नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक के झंडे तक उतार दिए थे, आपने नहीं देखा। आज पूरी दिल्ली को सैन्य छावनी में तब्दील कर दिया गया। और आपने जिस ब्रजभूषण शरण सिंह की बात की, आपको पता है ब्रजभूषण शरण सिंह डब्ल्यू एफ आई का चेयरमैन होने के साथ साथ वो एम पी भी है। दूसरी बात, कर्णभूषण जो उसका बेटा है वो डब्ल्यू एफ आई का उपाध्यक्ष है, जो प्रतीक भूषण है वो बीजेपी का विधायक है, और विशाल सिंह जो दामाद है बिहार कुश्ती संघ का अध्यक्ष है, आदित्य प्रताप सिंह जो बेटे का साला है वो संयुक्त सचिव है डब्ल्यू एफ आई का, और ग्यारह साल से डब्ल्यू एफ आई के अध्यक्ष पर हैं ये ब्रजभूषण शरण सिंह। आप एक बात बताओ, उन्नीस सौ सतासी की बात है, इन्होंने एस पी पर पिस्टल तान दी थी ब्रजभूषण शरण सिंह ने, झारखंड के खिलाड़ी को थप्पड़ मारा था, आप उसकी बात नहीं कर रहे।
थप्पड़ नहीं मारा था, समझाया था उसको, डांट दिया, डांटने में भी आपको थप्पड़ मारना दिखता है।
अरे भाई है, अरे मई दो हज़ार उन्नीस में मायावती बहन मायावती जी को गुंडी कहा था, आप कह दो ये भी प्यार किया था।
हम्म
कैसी बात कह रहे हो? एक दलित महिला नेता का ब्रजभूषण शरण सिंह ने गुंडी कह के लोकतंत्र में अपमान किया था, तब भी आप नहीं कह रहे, तब भी आप चुप हैं। आज भी मेडल को पंद्रह रुपए बताना, आप बताओ है किसी की औकात मेडल जीत लेने की? और जब पंद्रह ही रुपया का मेडल है तो पूरा का पूरा परिवार आपने डब्ल्यू एफ आई में कैसे भर लिया? ये परिवारवाद नहीं है? आपको वही बात आ जाती है ना, आप पता नहीं क्या खाते हो, गोबर को च्यवनप्राश समझकर खाते हो, आपके दिमाग में भूसा भरा है।
तो परिवार बात तो पहलवानों को भी बोल रहे हैं कि एक ही परिवार के लोग हैं।
ये क्या है? प्रतीक भूषण क्या है? कर्ण भूषण क्या है?
हाँ।
आप बताओ।
अरे तो सबूत तो मांगा गया, सबूत देंगे तभी तो कि कैसे छेड़छाड़ हुई, कितने तारीख को हुई, बताएंगे तब तो।
अरे भाई, अरे भाई सबूत, फिर वही बात, मैंने आपके कहने के लिए पहलवान बेटियां कैमरा रखती कि हमको ब्रजभूषण शरण सिंह छेड़ेगा, ये सबूत हम जाएंगे दिखाने आपको।
अरे तो तभी एक्शन लेना चाहिए था, तभी शिकायत करनी चाहिए थी ना।
अरे बेशर्मोस का है, सुनो है, अरे सुन तो लो, अरे भाई सुन तो लो, सुन तो लो।
कानून सबूत के हिसाब से ही चलती है। हाँ
सबूत और साक्ष्य जांच में जुटाए जाते हैं। जब आप जांच ही नहीं करोगे, जब आप एफ I R ही दर्ज नहीं करोगे, अरे भाई सुन रहे, जांच चल रही है, चल रही है, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर एफ I R दर्ज हुए हैं।
अरे चल रही है जांच, आप क्या बदनाम करते हो, जांच चल रही है ना।
आप जैसे सत्ता के हब्सियों को शर्म ही नहीं है कि सवाल पूछें। क्या हुआ? पांच तारीख को साधु संत आ रहे हैं ग्यारह लाख, सारे साधु संतों ने हिंदू धर्म के पालन करते हुए ब्रजभूषण को मना कर दिया कि हम
हाँ, तो अब धीरे धीरे बहिष्कार तो लोग कर रहे हैं, जैसे जैसे लोगों को पता चल।
पूरे साधु संतों ने कर दिया। जिन साधु संतों को जिस धर्म के नाम पर ब्रजभूषण सिंह लड़कियों को डराना चाह रहे थे, पीड़िता को डराना चाह रहे थे, साधु संतों का हम प्रणाम करते हैं। साधु संतों ने स्वविवेक पर ब्रजभूषण शरण सिंह से किनारा कर लिया। साफ साफ साधु संतों ने कहा कि हिंदू बेटियों के साथ यौन शोषण हुआ है, हिंदुस्तान की राजधानी में हिंदू बेटियों को इंसाफ नहीं मिला है, इसलिए साधु संतों ने आने से मना कर दिया।
अच्छा, मुस्लिम बेटी रहती तो साधु संत आते, हिंदू मुस्लिम।
एक बात बताओ, ये पाकिस्तान की हिंदू बेटी होती तभी आप क्या कर रहे थे?
हम्म
नागिन डांस डांस रहे होते हैं, हैं? आप बताओ ना, अगर यही कोई बलात्कारी मुसलमान होता तब तक आप चुप रहते, सवाल नहीं पूछते? आप उनके दादाजी क्या करते थे, नाना जी क्या करते, उनका मामा क्या करते, उनका दोस्त क्या करता, सबके घर पर सी बी आई भेजते, ई डी भेजते, पुलिस ए टी एस भेजते।
हाँ तो साहिल के साहिल, साक्षी और साहिल का मामला हुआ है तो मोहम्मद साहिल है तो उसका तो हो रहा है।
आए आप लाइन पर, आप आए लाइन पर। अब दिल्ली में ये हम इस बात की, साहिल की जो घटना हुई, साहिल ने जो चाकू से गोद कर हत्या की, ये नृशंस हत्या है।
हम्म हम्म बीस बार। हम्म
आखिर दिल्ली पुलिस कर क्या रही थी?
आखिर इतने देर तक गायब कहाँ थी दिल्ली पुलिस? दिल्ली में पॉकेटमारी की समस्या पूरे देश के लोगों को झेलना पड़ता है, तब दिल्ली पुलिस कहाँ होती है? लेकिन यही देखिए, बृजभूषण शरण सिंह के घर पर कम से कम पाँच सौ पुलिस वालों की तैनाती है। एक बलात्कारी को बचाने में पूरे लॉ एंड ऑर्डर का मजाक उड़ाया जा रहा है।
नहीं तो दिल्ली पुलिस को, हाँ
रास्ते, अरे भाई सुन रहे, जब सोलह किलोमीटर कंझावला में वाल्मीकि समाज की बिटिया थी अंजलि, जिसको भारतीय जनता पार्टी का नेता कार से घसीटता रहा, नया साल का जश्न मना रहा, उस समय कहाँ थी दिल्ली पुलिस?
हाँ,
कहाँ थी दिल्ली पुलिस जब दिल्ली कैंट में दलित लड़की के साथ हुआ? आप बात कर रहे जब, तो आप उस पर सवाल ही नहीं पूछते, उस बात का चर्चा नहीं करते। बहन मनीषा के साथ जो हाथरस में हुआ, तब वहां की उत्तर प्रदेश है
तो कोई साधु संत भी तो नहीं आए, कोई साधु संत भी तो नहीं आए उनके साथ ना, कांझा वाला कांड में ना मनीषा के साथ में, किसी के साथ में कोई सपोर्ट किया किसी ने?
किसके साथ? यही तो मैं कह रहा हूं कि वो साधु संतों ने देश के पहलवान बेटियों का सम्मान करते हुए बृजभूषण शरण सिंह का विरोध किया, जिसके कारण बृजभूषण शरण सिंह अपनी जो रैली थी उसको रद्द किया।
हम्म
आला कमान ने कह दिया बृजभूषण शरण सिंह पर सिर्फ बलात्कार के केस दर्ज नहीं होने चाहिए, बृजभूषण शरण सिंह पर देश के मेडल का अपमान करना, देश के मेडल की कीमत पंद्रह रुपये बताना।
आप बलात्कार बलात्कार करें,
सुन तो बात,
कितने भी
यौन शोषण और बलात्कार में
अरे
बदनाम करो,
अंतर होता है।
यौन शोषण वही होता है।
निर्दोष साबित होगा ब्रजभूषण।
अरे बलात्कार अलग होता है।
अरे सुन सुना भाई, यौन शोषण में ही सारे मामले आते हैं। यौन शोषण के मामले पर बृजभूषण शरण सिंह को, सिर्फ बृजभूषण शरण सिंह को यौन शोषण मामले में ही नहीं, अब तो देशद्रोह के मामले का भी मुकदमा चलाया जाना चाहिए। इन्होंने हम एक सौ तैंतालीस करोड़ भारतीयों का अपमान किया है, देश के तिरंगे का अपमान किया है, देश के मेडल का अपमान किया है।
हम्म
नाबालिग लड़की जो है वो बालिग पाई है।
टीवी पे चल रहा है कि बालिग पाई गई, उसके चाचा ने बताया कि वो बालिग है और चाचा के साथ रिश्ते अच्छे नहीं है उसके।
अरे भाई, टेस्ट होता है कि नहीं होता है?
हाँ होता है।
होता है ना, उम्र का तो पता चल जाता है, तो टेस्ट करा लो ना।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन वही चीज कह रहे हैं ना कि
एक टेस्ट आपका भी कराना चाहिए ना, कि सोनिया के यहाँ से छोड़े हो ना CONGRESS.
हाँ तो कराओ ना, क्यों ना कराते, जाओ ना अपने पापा को बोलो ना, ये सत्ता के दलालो हबसियों, यही सुनना चाहते हो। अमिताभ बच्चन ने पालक खाई, हरे रंग की पोटी की, मुंह बाके इसे खड़े रहते हो। लेकिन देश में बहन बेटियों के साथ इतना बड़ा बात हो रहा। अट्ठाईस मई को पूरे दिल्ली शहर को सैन्य छावनी में तब्दील कर दिया गया। पहली बार आजाद भारत में देश की बेटियों के सम्मान में लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने दिया गया, उस पर सवाल नहीं पूछते।
पहलवानों ने पहले ही कहा था राजनीति नहीं करेंगे और आप लोग अपनी राजनीति की रोटी सेक रहे हैं।
कोई राजनीति ना कर रहे।
हाँ,
अगर बेटियों सुनो है,
अरे एजेंडा खड़े कर रहे हैं आप तमाम ब्रजभूषण के
अरे तो
अरे सुनो है,
खिलाफ।
क्यों नहीं गया? अरे सुनिए
अरे बेशर्मो सुनो, आप भी महिला हैं, अगर आपके साथ सुनो, अरे भाई सुन रहे CONGRES CONGRES, अगर आप भी यौन शोषण का आरोप बृजभूषण शरण सिंह पर लगाता, अगर आपका साथ देना अगर राजनीति था, अरे सुन लो ना बात, अगर आपका साथ देना, अगर पीड़िता का साथ देना अगर राजनीति है तो हाँ मैं राजनीति कर रहा हूँ।
सुनिए, CONGRES, हाँ हाँ हाँ, ये सही है। हाँ हाँ हाँ, इतना पीड़िता का साथ दे रहे हैं तो क्यों नहीं गए साहिल और साक्षी वाले मामले में?
अरे भाई सुने रहे आप, अरे भाई अरे सुन तो लो, आप राजनीति करने का मौका ही क्यों दे रहे?
बीजेपी जहां नहीं, सुनिए,
दिन दिन रात आप
अरे सुन रहे सुन
बीजेपी सुनिए सुनिए
खाप पंचायत
रहे
कैमरा में
कर रहे हैं, रात दिन
अरे सुन
आने के बाद से आप
रात खाप
रहे,
इतना MODI
पंचायत।
अरे भाई सुन तो लो, अरे सुन
विरोधी क्यों हैं? कैमरा में आते ही आप
बीजेपी का बात जब
तो,
बीजेपी का बुराई क्यों करते हैं?
बीजेपी सुनो,
अरे सुन तो लो, आपके पास अगर कलम होगा, तो मैं कलम थोड़े ना दूंगा। अगर ये काम आप अपने स्वतः संज्ञान लिए होते, आप एफ I R दर्ज कर लिए होते, आप दोषी को जेल में गिरफ्तार कर लिए होते, आप दोषी का टेस्ट कराते, रामलीला मैदान इंडिया गेट पर करा दो, लाइव करा दो, सारी दुनिया देख लेगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा। किसी को घर से बाहर निकलने का आपने नहीं देखा कि उन पीड़िताओं को कैसे घसीट के बाहर निकाला गया। क्या आपको ना, अरे सुन नहीं रहे, अरे भाई सुन ही नहीं रहे, सुन नहीं रहे, अरे सुन नहीं रहे, सुन ही नहीं रहे ना।
तो उन लोगों को वही दिन सांसद का ही सुनिए, सांसद का सांसद का उद्घाटन आप बोल लीजिए,
सुनने के पैसे लगते हैं क्या? ये MODI जी के युग में हुआ है।
तो सवाल तो सुनिए, जिस दिन उद्घाटन होना था उसी दिन उन लोगों को ये करना था।
मैं क्या कह रहा हूँ, आप लोग सुनो, आप लोग क्या कह रहे हैं, आप लोग झूठ का प्रोपेगेंडा चलाते हैं, सच को छुपा देते हैं।
हाँ, अच्छा, हम्म
एक चीज मैं आपको बताऊं, MODI जी ने नाला से नाला जा रहा था, उसमें वो लगा दिया और उससे गैस निकाला, उससे चाय बनाया, ये खबर चला दिए।
हम्म तो क्या दिक्कत है?
अरे जब इतना बड़ा अद्भुत वैज्ञानिक के रहते हुए देश में आखिर कैसे ये हुआ, सो बताइए। आप नहीं बताएंगे आप।
आप जो फोन जो देख रहे हैं, सुनिए पहले, महिला पहलवानों को उसी दिन मिला था जिस दिन उद्घाटन होने वाला था, दूसरे दिन तो कर ही सकती थी।
है सुनो, चार चीजें मैं बताता हूं MODI जी का। देखो ये वीडियो
अब इसके दिमाग में कोई विचार आया, उसने उस नाली में, स्वाभाविक ये गंदी नाली होती है वहां गैस भी निकलता है, उसने एक छोटी सी बर्तन को उल्टा करके उसमें छेद करके एक पाइप डाल दी और जो गटर से गैस निकलता था वो पाइपलाइन से उसके अपने चाय के
देखिए, आप बताओ।
अरे ये सब तो ठीक है, आलू डालेंगे सोना निकालेंगे, आलू डालेंगे सोना निकालेंगे, ये किसने बोला था?
अरे मैं पूछ रहा हूँ एक बात, देश के प्रधानमंत्री, अरे सुन तो लो, अरे सुन तो लो, उसका भी, उस पर भी आता हूँ, उस पर भी आता हूँ, रुक जाओ।
जो विधि है वो तो
आलू डालेंगे सोना
अरे देखो ना, ये बादल से राडार छुपाते हैं, देखो पंडितों को क्या कह रही है।
मानोगे नहीं मानोगे?
कि मैंने कहा इतने क्लाउड है, बारिश हो रही है, तो एक बेनिफिट है कि हम राडार से बच सकते हैं।
लो अब बताओ, इन्होंने तो दुनिया के सबसे बड़े व्यर्थ शास्त्री, अरे देखो ना, अरे सुन तो लो,
मेरा रॉ विजन है।
अरे पुराने आदमी तजुर्बा है, ऐसा थोड़ी ना है, तजुर्बा है उनको।
अरे भाई, अरे देखो, अरे ये साइंटिस्ट भी हैं, ये मैथमेटिशियन भी हैं, ये सब कुछ है।
हाँ
अगर ये भगवान मिल जाते, ग्रह तारा इनके करीब होता, तो ये क्या कहते, ग्रह को यहाँ नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए,
Plus B
हाँ, राहुल गांधी की जुबान आ गई,
ऐसे होना चाहिए। अरे भाई,
तो
राहुल गांधी, राहुल गांधी की जुबान आ गई।
अरे भाई सुन नहीं रहे, अरे ये हम कह रहे हैं, सुन तो लो, ये सुनो ना, अरे सुनो
मैं मेरे मन में एक सवाल है कि सचमुच में क्या चेंज हुआ है।
लो, ग्लोबल वार्मिंग पर क्या बोले,
अरे इसको बंद कीजिए, इसको तो हम लोग देख लेंगे, इसको तो हम लोग देख
इसीलिए
मैं क्या करूं।
लेंगे।
तो देश की जनता गर्व करती है MODI जी पर,
राहुल गांधी की जबान आ गई।
अरे भाई
इसीलिए देश की जनता गर्व करती है।
आ आ आप जैसा अंधभक्त, अंधभक्त ना समझो, गोबर ऑलराउंडर चीज है।
MODI है तो मुमकिन है कि कोई चीज वेस्ट नहीं है।
अरे सुन तो लो, हाँ MODI है तो MODI है तो चिन्मयानंद जैसे लोग सुरक्षित हैं, MODI है तो कुलदीप सेंगर जैसे लोग सुरक्षित हैं, बृजभूषण शरण सिंह जैसे लोग सुरक्षित हैं।
MODI है तो ADANI के पोर्ट पर तीस तीस हजार टन हेरोइन आने के बाद भी उस पर कार्रवाई नहीं होती। MODI है तो दो हजार के नोट छापने की मशीन पकड़े जाने के बाद भी कार्रवाई नहीं होती। MODI है तो देश के अर्थव्यवस्था का हाल खासा है। MODI है तो बेरोजगारी है। MODI है तो महंगाई है। MODI है तो यौन शोषण की पीड़िताओं को तिरंगे के साथ घसीटा जाता है, है ना?
अच्छा ही नहीं बताओगे, MODI जी है तो मुमकिन नहीं बताओगे हैं?
ले क्या मुमकिन है?
हाँ, सब कुछ मुमकिन है।
ले तेरे, अरे
देश विश्व गुरु बना दिया, और क्या चाहिए आपको?
झक मरा रहे हो यहीं पर भाजपा कार्यालय के बाहर आवारा कुत्तों की तरह खड़े रहते हो कि बोटी फेंकेगा और हम भौं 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 का।
MODI के शासन में बालाकोट में जा करके जो है ना, मालूम है ना,
अरे सुन,
पाकिस्तान को धूल चटाई थी।
पाकिस्तान थरथर कांपती है।
पुलवामा घटना में तीन सौ किलो आर डी एक्स किसका था? आपके चाचा का? बताओ ना, बता सकते हैं क्या? अरे वो तीन सौ किलो आर डी एक्स किसका है बता।
अच्छा, सत्यपाल मलिक पहले क्यों नहीं बोले?
अरे भाई सुन रहे, हमने तो दो हज़ार उन्नीस में कहा था, सत्यपाल मलिक को तब सद्बुद्धि दिया है भगवान ने कि उन्होंने सत्य को स्वीकारा, कि प्रधानमंत्री ने उनको चुप रहने की बात कही।
अच्छा,
आप बताओ ना।
CONGRES ज्वाइन करेंगे फिर सतपाल मलिक।
अरे भाई सुन तो लो, अरे बेशर्मो, एक बात बताओ, जो सैटेलाइट ये बता देता है कि घड़ी की सुई कहाँ पर है, सेकंड की सुई कहाँ है, मिनट की सुई कहाँ पर है, वो नहीं बताता है कि तीन सौ किलो आर डी एक्स कहाँ से आया, जेलेटिन कहाँ से आया, वो कार किसकी थी। जब इंटेलिजेंस का रिपोर्ट था उसको नज़रअंदाज क्यों किया गया? जब सी आर पी एफ के अधिकारियों ने चिट्ठी लिखी थी तो नज़रअंदाज क्यों किया गया? क्या कारण है जो इसकी जांच नहीं हो रही है? भाइयों बहनों मित्रों, बता तो दीजिए, जाइए ना अपने पापा ते पूछ तो लीजिए। अरे भाई,
राहुल गांधी विदेश में जाके फिर से अपने देश का बदनामी कर रहे हैं,
अरे सुन लीजिए भाई, नरेंद्र
अब नहीं,
उसके लिए आप नहीं बोलेंगे?
MODI जी क्या कह रहे हैं दिखाऊं मैं? प्रधानमंत्री जी ने विश्व के अधिकांश, अरे सुन नहीं रहे, अरे भाई सुन ना रहे, आप लोगों को एक ही फिबिया की बीमारी है।
राहुल गांधी के मौजूदगी में देश विरोधी नारे लगे खालिस्तान।
ये देखिए AMERICA में जाकर नरेंद्र MODI जी क्या कहते हैं,
यार पता नहीं पिछले जन्म में क्या पाप किया था, हिंदुस्तान में पैदा हुए।
देखिए आप बताओ।
ये कोई देश है,
AMERICA में बोले थे कि CHINA में बोले थे? कोरिया कोरिया।
ये भाई सब देश में बोले थे, कहाँ नहीं बोले थे, वर्ल्ड के ज्यादातर देश में बोले थे।
ये कोई सरकार है, ये कोई लोग है।
ये उनका सौभाग्य कहना है। अरे भाई सुन ना रहे, अरे
सरकार पे, सरकार पे बोल रहे हैं, सरकार पे, सरकार की नीतियों के बारे में बोले।
तो वो देश के बारे में नहीं है। अगर यही काम तो राहुल गांधी जी तो ऐसा नहीं कहा कि मैं बदकिस्मती से पैदा लिया। राहुल गांधी जी ने लोकतंत्र की बात की, राहुल गांधी जी ने यहाँ की समस्याओं पर बात की, आप उस पर बात नहीं करेंगे।
अभी राहुल गांधी को दलित की याद आ रही है, जब उनकी राज थी तब दलितों के साथ कुछ नहीं होता था।
सुनो ना, अरे भाई सुन तो लो, ऐसे सैकड़ों वीडियो दिखा दूंगा। बोलो क्या बोले ये आप लोग?
वो तो कहाँ से काट काट के ले आते हो आप?
अरे फिर वही बात ले आते हैं।
आधा तमाम कटिंग ले आते हो, कहाँ से?
अरे बेवकूफ सुनो,
पैसा लेता
अरे सुना, सुनी नहीं रहे, सुनो पूरी बात।
पूरा भाषण दिखाओ।
तो ये तो कटिंग काट के लाए हो, कोई भी कर लेगा, ये सब क्या
क्या
ये सब
है?
कर ले तो ये हम बोल दिए जाके।
प्रोपेगेंडा है, ये विपक्षियों का प्रोपेगेंडा है।
ये भाजपा को बदनाम करने का तरीका
अरे यार सुनो,
सुनिए सुनिए सुनिए, अब आखिरी सवाल,
है आपका, और क्या है?
हम्म
भाजपा को बदनाम,
आखिरी सवाल ये है कि अगर CONGRESS सत्ता में होती तो जिस तरीके से मतलब अभी दुर्घटना हुआ है, क्या कुछ करती और क्या नीति होती और कहाँ चूक लग रही है आपको, इस पे आप क्या बोलेंगे?
देखिए MODI जी का बात है, ऐसा ऊंचा फेंकिए पकड़ सके ना कोई। अब पकड़न की जो कोशिश करे उसको देश द्रोही घोषित कर दे।
ये तो विपक्षियों का एडिट किया हुआ है।
अरे अरे सुना ये बात, प्रधानमंत्री का एक ही बात है, ऐसा बात ही बोलते, झूठ बोलते, फरेब बोलते। विश्व के अधिकतर देशों में जब ये दौरा करते तो भारत की छवि को धूमिल करते, तो उस पर आप सवाल नहीं पूछते, सवाल नहीं पूछते कि आपका दुर्भाग्य कैसे हो सकता है प्रधानमंत्री जी, यह तो आपका सौभाग्य है कि आप उन्नीस सौ पचास में जन्म लिए हैं और सत्रह साल की उम्र में शादी किए, अठारह साल की उम्र में जशोदाबेन को छोड़ दिए, बीस साल में घर छोड़ दिए और उन्नीस सौ तिहत्तर में बड़नगर में स्टेशन पर चाय का वो स्टेशन बना।
सभी लोग
अरे सुन तो लीजिए, सुनिए पहले बात सुनिए ना। तो एक बात बताइए, जब तिहत्तर में चाय की दुकान बनी और बीस साल की उम्र में इन्होंने घर छोड़ दिया, चालीस साल भीख मांगा, तब कब ये गुफा में गए? तो उस हिसाब से इनका उम्र सौ साल होना चाहिए। प्रधानमंत्री का तो इतना उम्र भी नहीं है।
अरे बदनाम करते हैं यार,
अरे भाई,
CONGRES,
जैसे उनको
अरे अरे बांग्लादेश के स्वतंत्रता संग्राम में कब गए ये बता दो।
सुनिए सुन,
अरे बता दो,
एक
इतना यशस्वी
अरे
आखिरी सवाल पंकज
प्रधानमंत्री मिला है आपको, तारीफ करनी चाहिए,
अरे सुन लो,
जी, एक आखिरी सवाल, CONGRESS क्या करेगी पीड़ित परिवार के लिए?
आप लगे बदनामी करने।
क्या
CONGRESS पीड़ित परिवार के लिए कुछ करेगी?
थोड़ा बहुत भी पत्रकारिता का लाज शर्म है आप लोगों में?
अरे तो बोल रहे थे तो ब्लड डोनेट करने वाले हैं।
अरे भाई सुन तो लो, अरे सुन तो लो, थोड़ा भी आप पत्रकारों को लाज शर्म नाम की चीज है?
अरे तो अभी तो बोला है,
अगर है तो जाइए सत्ता पक्ष के लोगों से सवाल पूछिए।
तो वो तो जा ही रहे हैं।
अरे भाई पूछने नहीं पूछे, एक भी भाजपा नेताओं का इंटरव्यू आप लोग अपने अपने चैनल पर दिखा दो। तो विपक्ष क्या कर रहा, CONGRESS क्या कर रहा?
अरे तो
भाजपा वाले भाग खड़े
अरे भाई
CONGRESS तो चिल्ला चिल्ला के कह रही है
होते हैं ना,
सरकार में कौन है?
हम ब्लड
अरे
तो भाजपा
देंगे।
बेशर्मो, अरे भाई, अरे अरे मैं क्या कह रहा हूं, भाग मीनाक्षी लेखी भाग, उसेन बोल्ट पीटी उषा से भी ज्यादा स्पीड, भाग मीनाक्षी लेखी भाग, भाग मीनाक्षी लेखी भाग, अरे भाग मीनाक्षी लेखी भाग, है ले स्पीड तो भाग रही थी वो, उसेन बोल्ट को भी फेल कर दी, अब पीटी उषा को भी।
वाले भाग खड़े होते हैं। अभी देखा नहीं मीनाक्षी लेखी को।
एक महिला वकील जो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस कर रही है क्या, और महिला सांसद है, विदेश मामलों और सांस्कृतिक मामलों के राज्य मंत्री हैं, वो कह देती देश की बेटियों को कि आओ बेटियां, आप भी हमारी तरह महिला हो। जहां महिला की पूजा होती है वहां देवताओं का वास होता है। तो भारतीय जनता पार्टी जो अपने आप को हिंदू धर्म का ठेकेदार समझती है, उनको तो हिंदू बेटियों को इंसाफ दिलाना चाहिए। तो भाग भाग मीनाक्षी लेखी भाग भाग रही है, ले हाथी जैसा शरीर है, हाथी कहीं भाग पाए?
दो हजार के नोट में चिप मिला था।
और क्यों नहीं बोल रहे?
महिला का अपमान है ये, आप ऐसे ऐसे शब्द नहीं कर सकते।
अरे बार मैं कह रहा हूं भाग मीनाक्षी लेखी भाग, भगाओ ना जाके।
हाथी क्यों कह रहे हैं आप किसी महिला को?
अरे भाई दिमाग मोटा है, मैं महिला को नहीं कह रहा।
हाँ हाँ।
आप समझो, आप बेतुका सवाल और शब्द के जालों में मत फंसे।
अच्छा, उन्होंने कहा
अरे
अरे आपसे जो मैंने सवाल पूछा,
था, बाद में कहा है कि भाई इंसाफ हो रहा है, इंक्वायरी चल रही है, इंसाफ मिलेगा।
क्या खा रखे हो? गोबर है।
मीनाक्षी लेखी ने कहा है यार बाद में।
अरे गोबर खा रखे हो, बाद में कहा था तुम्हारे कान में आके कह दिया बेशर्मो। आज इतने दिन हो गए, जनवरी में वो बोली थी देश की पहलवान बेटियां, और ब्रजभूषण शरण सिंह ने कहा था मैं मुंह खोलूंगा तो भूचाल आ जाएगा। कहीं ब्रजभूषण शरण सिंह सेक्स रैकेट तो नहीं चलाता? ऐसा क्या है जो ब्रजभूषण शरण सिंह दावे के साथ कहता है कि मैं मुंह खोलूंगा तो भूचाल आ जाएगा? कहीं यह बहुत बड़ी साजिश, षड्यंत्र और प्रयोग का नतीजा तो नहीं है?
अरे तो वो पहलवानों के लिए भी बोल सकते हैं या हाँ, लांछन लगा रहे हैं,
मैं क्या कह रहा हूं सुनना रहे आप। आप भी एक महिला हैं, आप अपने सम्मान की बात ना करते, आपके साथ सबूत मांगा जाए।
करेंगे।
आप इतना गिरा हुआ पत्रकारिता करते हैं, जितना झुमका नहीं गिरा बरेली के बाजार में उतना आप लोगों का स्तर गिर गया। जो सवाल आपसे सरकार, भाई बात,
अरे अभी बीबी श्रीनिवास ने कहा है कि हम ब्लड देंगे जो वहां पे लोग हैं,
अरे भाई मैं क्या कह रहा हूँ सुन लो, मेनका गांधी जी का इंटरव्यू ले लो आप, जाओ निर्मला जी का ले लो, जाओ स्मृति ईरानी का ले लो, तो आप ले नहीं रहे। जो सत्ता में है, जो सरकार में है, सवाल उससे पूछा जाता है। और पत्रकारों का धर्म है, पत्रकारिता का अपना एक धर्म है।
तो विपक्ष की कोई भूमिका नहीं है।
क्या बोलूं, आप महिला पत्रकार हैं, थोड़ा सा भी आपको शर्म है ही नहीं।
हाँ
पत्रकारिता का वास्ता आपको, आप सवाल सरकार से पूछो जो सत्ता में है, विपक्ष से नहीं पूछा जाता है, आम जनता से नहीं पूछा जाता है। जिसके हाथ में पावर है सवाल उससे पूछा जाता है। कम से कम पत्रकारिता का धर्म का निर्वाह कीजिए।
चलिए चलिए ठीक ठीक ठीक।
Thank you.
तो आपने देखा हमारे साथ थे पंकज श्रीवास्तव। जैसा कि हमने अभी कुछ देर पहले बीबी श्रीनिवास का हमने इंटरव्यू किया तो उन्होंने कहा कि कल शाम सात बजे से यूथ CONGRESS, जो उड़ीसा यूथ CONGRESS है, वो वहाँ पे मौजूद है, तमाम लोग ब्लड डोनेट कर रहे हैं। अभी हमने पंकज श्रीवास्तव जी से बात की और इन्होंने तमाम मुद्दे जो चल रहे हैं अभी देश में उस पर इन्होंने बेबाकी से जवाब दिया है। आपकी हमारी बातचीत पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर।